Hello everyone, this is Mamta Samaria Khandelwal and you are watching MSK chemistry. आज हम डिस्कस करने वाले हैं elements of group 16, 17, 18। So let's start it. आज का वीडियो बहुत अच्छा होने वाला है, तो वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा। सो इंट्रोडक्टरी पार्ट में हम देखते हैं कि अगर हम group 16 की अगर बात करें तो सबसे पहले तो हमें पता होना चाहिए एलिमेंट्स कौन हैं। तो इट इज़ ओस से टी पो, it is oxygen, sulphur, selenium, tellurium and polonium. ठीक है, ओस से टी पो, ये सब यहाँ पे लिखे हुए हैं, आप देख सकते हैं। तो ये group 16 के एलिमेंट्स हैं। तो इन्हें हम क्या कहते हैं, चालकोजन्स कहते हैं, क्योंकि ये ओर फॉर्मिंग एलिमेंट्स होते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ये आपको ध्यान रखना है। These are chalcogens, that is ore forming elements. तो ओस से टी पो से आपको याद रहेगा oxygen, sulphur, selenium, tellurium and polonium. अब देखते हैं ऑक्सीजन के बारे में, तो आप जानते ही हैं कि एयर में 21% प्रेजेंट होती है और जो अर्थ क्रस्ट होता है इसमें ये लगभग 47% प्रेजेंट होती है बाई मास। दूसरी बात आती है सल्फर की, तो सल्फर का जो अबंडेंस आप देखिए 0.034% by mass of the earth crust, मतलब ये बहुत कम अमाउंट में प्रेजेंट होती है। और किस फॉर्म में ये प्रेजेंट होती है आप देख सकते हैं, सल्फेट्स एंड सल्फाइड। सल्फेट्स में आप देख सकते हैं जैसे जिप्सम हो गया, एप्सम सॉल्ट हो गया, बेराइट्स हो गए, और सल्फाइड और के वो में जैसे जिंक सल्फाइड, कॉपर पायराइटिस, गैलेना, इस तरीके से सल्फर प्रेजेंट होती है। अब आगे बात करते हैं सेलेनियम और टेल्यूरियम, ये प्रेजेंट होते हैं metal selenides and metal tellurides के फॉर्म में, और वो भी प्रेजेंट होते हैं सल्फाइड ओर्स के साथ। ठीक है, और लास्ट का जो एलिमेंट अपना है वह है polonium, that is radioactive, और जो कि आपके जो रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स होते हैं थोरियम एंड यूरेनियम, इनके डिके से बनता है, क्या बनता है हमारा पोलोनियम। तो polonium is a radioactive element, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बात करते हैं। अब बात करते हैं हम group 17, जिसे हम कहते हैं हैलोजन्स। ठीक है, इट इज़ फ्लोरीन, उसके बाद आपको सीबीआई से याद रखना होगा chlorine, bromine, iodine and astatine. ठीक है, तो इट इज़ CBI, तो आपको ये याद रखने होंगे। वैसे ये नाम बच्चों को जनरली याद रहते हैं, बट आपको ये ध्यान रखना है इन्हें हैलोजन्स क्यों कहते हैं, क्योंकि they are salt producing elements. ठीक है, अब आप तो जानते ही कि फ्लोरीन बहुत रिएक्टिव होता है, क्लोरीन बहुत रिएक्टिव होते हैं, तो ये हैलोजन्स होते हैं, they are very reactive element due to high electronegativities. अपने अपने पीरियड में इनकी जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है वो सबसे ज़्यादा होती है, तो इसलिए ये फ्री स्टेट में नहीं पाए जाते हैं, they occur in the form of compounds. ठीक है, अब बात करते हैं फ्लोरीन की।
Fluorine occurs mainly as insoluble, ध्यान दीजिए insoluble fluorides like fluorspar, cryolites, fluoroapatite, इस तरह से ये मिलते हैं। और स्मॉल क्वांटिटीज़ में ये प्रेजेंट होता है फ्लोरीन सोइल में, फ्रेश वाटर में, प्लांट्स में, and bones and teeth of animals, ठीक है। अब जो हमारा सी वाटर है, ध्यान दीजिएगा बच्चों, सी वाटर, इसमें क्लोराइड्स, ब्रोमाइड्स और आयोडाइड्स बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं। और आप वैसे भी जानते ही हैं कि जो सी वाटर होता है इसके एवोपरेशन से हमें नमक मिलता है। नमक जो एन ए सी एल होता है उसका मेन सोर्स क्या है आपका, सी वाटर ही है, जिसके इवोपरेशन से हमें मिलता है। तो सिर्फ क्लोराइड्स ही नहीं मिलते हैं वहाँ पे, वहाँ पे हमें ब्रोमाइड्स और आयोडाइड्स भी मिलते हैं। किन कौन से मेटल्स के, sodium, potassium, magnesium and calcium के, ठीक है। लेकिन however it mainly contains N A C L two point five percent by mass, तभी तो उससे नमक बनाया जाता है कमर्शियली। तो इस तरह से जो डिपॉजिट्स होते हैं, deposits of dry up sea weeds contain sodium chloride and carnallite, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है, ये थोड़ी जनरल नॉलेज की आपको चीज़ें पता होना चाहिए। अब बात करते हैं हम मरीन लाइफ की। तो मरीन लाइफ मतलब सी, समुद्र के अंदर की जो लाइफ है उसी की बात हो रही है। It also contains iodine in their system. अब जैसे अगर हम सी वीड्स की बात करें तो sea weeds contain up to zero point five percent iodine and Chile saltpetre contains up to zero point two percent of it, ठीक है, point two percent of sodium iodate. तो मतलब जो हमारा समुद्र है वो हेलोजन्स का बहुत अच्छा सोर्स है। इसके बाद जो लास्ट वाला एलिमेंट होता है अपना, जो एस्टेटाइन है, it is the last member of halogen family और ये रेडियोएक्टिव होता है और इसकी जो हाफ लाइफ होती है it is eight point one hours होती है, तो वो बहुत ज़्यादा नहीं होती है, ठीक है। अब हम बात करते हैं हमारे जो group 18 के एलिमेंट, जो उसको याद रखने का तरीका मैं आपको बताती हूँ। ही, नी, अरे, करे, जी, रेडॉन। रेडॉन क्लास का एक शरारती बच्चा है, वो क्या करता है, ही नी अरे करे जी radon, helium, neon, argon, krypton, xenon and radon. इससे आपको याद रखना, ही नी अरे करे जी रेडॉन, ठीक है। ये group 18 है और आप तो सब जानते हैं group 18 के एलिमेंट्स होते हैं जो नॉन रिएक्टिव होते हैं, मोनोएटॉमिक फॉर्म में पाए जाते हैं। ये सारे के सारे गैसेज हैं। तो इनकी बात करते हैं कि ये कहाँ मिलते हैं। All the noble gases except radon occur in the atmosphere. समझ में आ गया, मतलब एयर में मिलेगी आपको। So their abundance in dry air is point, it is, it is almost one percent by volume, और उसमें भी जो आर्गन होती है वो सबसे ज़्यादा होती है, ठीक है। So helium and neon are found in minerals of radioactive origin. तो ये आपके जो है pitch blende, monazite and cleveite, ये इसमें आपके क्या मिलते हैं, आपके ये जो group 18 के एलिमेंट्स मिलते हैं। Xenon and radon are the rarest element of the group. Radon is a decay product of radium. ध्यान रखना रेडियम अलग है, रेडॉन अलग है, ओके। तो ये हो गया इनके अकरेंस के बारे में। अब हम बात करते हैं इनके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। बहुत आसान है बच्चों, आप जानते हो oxygen family का जो वैलेंस शेल का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है वो होता है N S two N P four, इनका होता है N S two N P five और यहाँ पे होता है N S two N P six. बस इससे आपको याद रह जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। और आपको मैं पहले भी वीडियोस में ये बता चुकी हूँ कि इनके एटॉमिक नंबर याद रखने का तरीका क्या है। हियोन और हीलियम और नियॉन के तो बच्चों को याद रहते हैं, उसके बाद आप 18 की टेबल बोलिए, एटीन वन जा एटीन, एटीन टू जा थर्टी सिक्स, एटीन थ्री जा फिफ्टी फोर, तो इससे आपको इनके एटॉमिक नंबर याद हो जाएंगे। और 54 के बाद आपको इसमें सम कितना करना है, 32 का, तो ये आपको क्या याद हो जाएंगे भाई। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखने के लिए एटॉमिक नंबर भी तो पता होना चाहिए, ये सब हम पुराने वीडियोज़ में ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। तो इस तरीके से आप ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का देख सकते हो। पहले वाली इनर्ट गैस की यहाँ पे एंट्री होती है, मतलब नियॉन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना तो उससे पहले वाली इनर्ट गैस है हीलियम, तो उसको आप यहाँ पे पहले लिखेंगे। Three S two three P six होगा। अब यहाँ पे देखिए थ्री डी इलेक्ट्रॉन्स की एंट्री हो जाती है, उसके बाद आता है four S two four P six, यहाँ पे फोर डी इलेक्ट्रॉन की एंट्री हो जाती है, five S two five six, और यहाँ पे एफ ब्लॉक के एलिमेंट्स की भी एंट्री हो जाती है, इसलिए इनके बीच में जो डिफरेंस होता है वो थर्टी टू होता है। Four F fourteen, five D ten, six S two and six P six. तो बस इसी तरीके से आपको ये सारे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन याद रखने हैं। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का इंडिविजुअल वीडियो p block का, एस ब्लॉक का, डी ब्लॉक का मैं ऑलरेडी बना चुकी, एफ ब्लॉक का भी मैं बना चुकी हूँ, तो आप वो वीडियोस देख लीजिएगा। चलिए अब आगे बात करते हैं हम atom, atomic and physical properties of group 16। तो पहले तो ओस से टीपो, ये नाम याद रखना जरूरी है। एटॉमिक नंबर भी आपको याद रह जाएंगे, ठीक है, उसका तरीका भी मैं बता चुकी हूँ आपको पहले ही, अगर अब भी बताऊँगी तो वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा। अब देखिए बात आती है एटॉमिक मास। तो एटॉमिक मास तो आप जानते ही हैं, ये तो जैसे जैसे आप टॉप टू बॉटम जाएंगे वो बढ़ता जाएगा, ठीक है। टॉप टू बॉटम क्या होगा, ये बढ़ता जाएगा। एटॉमिक रेडियस भी टॉप टू बॉटम बढ़ती जाती है क्योंकि शेल बढ़ता जाता है, इसलिए एटॉमिक रेडियस भी बढ़ती जाती है। ऑब्वियसली आयनिक रेडियस भी इंक्रीज होगी, टॉप टू बॉटम जाएंगे। अब बात आती है आयोनाइजेशन एंथैल्पी। तो पहले तो आपको ये पता होना चाहिए आयोनाइजेशन एंथैल्पी क्या होती है। आपको एक इलेक्ट्रॉन निकालना है आउटर मोस्ट शेल में से, बस उसके लिए जो एनर्जी का रिक्वायरमेंट होता है उसे आयोनाइजेशन एंथैल्पी कहते हैं। अब थोड़ा सा यहाँ हमें कॉमन सेंस यूज़ करना है कि ऑक्सीजन, सल्फर, सेलेनियम, ये आप जानते हैं ऑक्सीजन सल्फर ये क्या है, आपके नॉन मेटल्स है। नॉन मेटल्स की टेंडेंसी इलेक्ट्रॉन गेन करने की होती है, जबकि मेटल्स की टेंडेंसी इलेक्ट्रॉन लूज करने की होती है। तो इसलिए जो मेटल्स होते हैं उनकी आयोनाइजेशन एंथैल्पी की वैल्यू बहुत कम होती है और नॉन मेटल्स की ज़्यादा होती है। मतलब नॉन मेटल्स से इलेक्ट्रॉन निकालना बहुत मुश्किल होता है, उनके पास इलेक्ट्रॉन गेन करने की टेंडेंसी ज़्यादा होती है। इलेक्ट्रॉन गेन करने को किसमें डिस्कस करते हैं हम, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी में, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखिए कि ionization enthalpy highly positive value है, ठीक है। तो ऑक्सीजन की तो जो इलेक्ट्रॉन लूज करने की टेंडेंसी बहुत कम होती है। तो टॉप टू बॉटम आप जानते हैं कि मेटेलिक करेक्टर इंक्रीज होते जाते हैं, है ना। ऑक्सीजन और सल्फर आप जानते हैं नॉन मेटल होते हैं, सेलेनियम और टेल्यूरियम मेटलॉइड्स होते हैं, पोलोनियम इज मेटल।
तो आयोनाइजेशन एंथैल्पी की वैल्यू जो क्या होती है, टॉप टू बॉटम डिक्रीज नहीं होती है, टॉप टू, एक मिनट, आयोनाइजेशन एंथैल्पी की वैल्यू टॉप टू बॉटम क्या होती है, डिक्रीज होती है। ऑक्सीजन की आयोनाइजेशन एंथैल्पी अपने ग्रुप में सबसे ज़्यादा होती है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी तो आप जानते ही हैं, फ्लोरीन, क्लो, फ्लोरीन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन की सबसे ज़्यादा होती है। तो उससे आप याद रख सकते हैं कि ऑक्सीजन से जब आप नीचे जाएंगे तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की वैल्यू कम होती जाएगी। इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी में आप ध्यान रखिए कि ऑक्सीजन की इलेक्ट्रॉन गेन करने की टेंडेंसी से ज़्यादा सल्फर की इलेक्ट्रॉन गेन करने की टेंडेंसी ज़्यादा होती है, इसलिए कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि सल्फर की इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी ऑक्सीजन से ज़्यादा क्यों होती है, ये हम आगे भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। और जो डेंसिटी है तो आप जानते हैं डेंसिटी टॉप टू बॉटम क्या होती है, इंक्रीज होती जाती है। मेल्टिंग पॉइंट इसमें देखिए बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, क्योंकि सल्फर जो आप देखिए सल्फर किस फॉर्म में होता है, सल्फर एग्जिस्ट करता है एस एट फॉर्म में, इसके मॉलिक्यूल इस तरह से होते हैं, है ना, क्राउन शेप में, यहाँ पे ये एट एस एटम्स जुड़े होते हैं। तो sulphur exist as S eight molecule, जबकि ऑक्सीजन कैसे एग्जिस्ट करता है, ओ टू मॉलिक्यूल्स रूप में। ऑक्सीजन क्या है, एक गैस है, जबकि सल्फर क्या है, एक सल्फर क्या है, एक पाउडर है, सॉलिड पाउडर है ये, ठीक है। और जबकि ऑक्सीजन क्या है, एक गैस है। तो इनकी दोनों की फिजिकल स्टेट अलग अलग है, इसलिए आप ये ध्यान रखिएगा इनके मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट में बहुत बहुत ज़्यादा अंतर है, टू मच, बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, क्योंकि इनकी फिजिकल स्टेट भी अलग अलग है। आगे इस सबको डिटेल में डिस्कस करेंगे। इसी तरीके से देखो ये सबकी फिजिकल प्रॉपर्टी ऑलमोस्ट सेम ही है। सेवनटीन की बात करते हैं तो यहाँ पे भी देखिए एटॉमिक नंबर इंक्रीज होता जाता है, एटॉमिक मास भी बढ़ेगा, एटॉमिक रेडियस भी बढ़ेगी, आयोनिक रेडियस भी बढ़ेगी। अब अगेन आयोनाइजेशन एंथैल्पी, अब देखो एंस्टेटाइन तो क्या है, एक मेटल है, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन ये सब क्या है, नॉन मेटल है। तो नॉन मेटल की तो इलेक्ट्रॉन गेन करने की टेंडेंसी ज़्यादा होती है और लूज करने की बहुत कम होती है, इसलिए इनकी जो आयोनाइजेशन एंथैल्पी की वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी आप जानते हैं फ्लोरीन की मैक्सिमम होती है, टॉप टू बॉटम जाते हैं तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होती जाती है। इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी यहाँ पे भी आप देखिए क्लोरीन की इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी फ्लोरीन से ज़्यादा है, ये भी आगे हम डिस्कस करेंगे। डेंसिटी भी टॉप टू बॉटम बढ़ती जाती है क्योंकि आप जानते हैं आयोडीन सॉलिड है, ब्रोमीन लिक्विड है, फ्लोरीन और क्लोरीन गैस के फॉर्म में पाए जाते हैं। यहाँ पे भी आप देखिए मेल्टिंग और boiling point top to bottom जाते तो इंक्रीज होते जाते हैं। आगे बात करते हैं, देखो बच्चों ये है इनर्ट गैसेस, है ना, तो इनके तो ये मोनोएटॉमिक फॉर्म में रहती है और ये सारी की सारी गैसेस है, तो इनके मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा कम होते हैं, सबसे पहली चीज़, ठीक है। दूसरी चीज़ आप इनकी इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी कीजिए, देखिए ये पॉजिटिव में वैल्यू है इनकी, क्यों है, क्योंकि भाई इनका ऑक्टेट कंप्लीट है, इनको इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत नहीं है, ज़बरदस्ती आप दोगे तो क्या होगा, ये उसको उसके लिए मना करेंगे, इसलिए आपको अननेसेसरी बहुत ज़्यादा एफर्ट्स डालने पड़ेंगे, इसलिए इनकी जो इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी की वैल्यू पॉजिटिव होती है, ठीक है। आयोनाइजेशन एंथैल्पी वही इनका जो आउटर मोस्ट शेल का कंप्लीट ऑक्टेट है, क्यों ये एक, एक इलेक्ट्रॉन लूज करेंगे अपना, इसलिए इनकी जो आयोनाइजेशन एंथैल्पी की वैल्यू भी हाईली पॉजिटिव होती है। और एटॉमिक रेडियस ये सब कॉन्सेप्ट तो सबके लिए सेम है, टॉप टू बॉटम जाएंगे तो इंक्रीज ही होगा।
अब बात करते हैं इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, तो आप ध्यान जानते ही हैं 16 ग्रुप क्या है, ओस से टीपो, oxygen, sulphur, selenium, tellurium, polonium. Oxygen की आप जानते हैं इलेक्ट्रोनेगेटिविटी मैक्सिमम होती है, तो पोलोनियम की क्या होगी, मिनिमम होगी। तो ये सारे तो कॉन्सेप्ट्स हैं जो आपको आने ही चाहिए, ठीक है। और हेलोजेंस में भी क्या आप जानते हैं कि फ्लोरीन की मैक्सिमम होती है electronegativity, then chlorine, then bromine, then iodine and then astatine, ठीक है। तो टॉप टू बॉटम जाने पे क्या होता है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिक्रीज होती जाती है। अब हम बात करते हैं इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी तीनों ग्रुप्स में। 16 की बात करें तो आप जानते हैं कि इलेक्ट्रॉन जो गेन एंथैल्पी की वैल्यू में आपसे हमेशा बच्चों ये यही क्वेश्चन पूछा जाएगा, ट्रेंड्स नहीं पूछेंगे, वो ये पूछेंगे कि ये पूछेंगे कि सल्फर की जो इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी है वो ऑक्सीजन से ज़्यादा क्यों होती है, और जो क्लोरीन की इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी है वो फ्लोरीन से ज़्यादा क्यों होती है। ये कोई प्रॉब्लम में भी ये क्वेश्चन दिया हुआ है। तो यहाँ पे आपको बहुत साइज़ का फैक्टर लेना पड़ेगा। इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी, क्योंकि ऑक्सीजन और फ्लोरीन का साइज छोटा होता है, इसलिए इलेक्ट्रॉन गेन कर, गेन करने पे जो एनर्जी का अमाउंट निकलता है वो सल्फर की जगह ऑक्सीजन में कम निकलता है। सेम लॉजिक आपको फ्लोरीन और क्लोरीन पे अप्लाई करना है, ठीक है। तो यहाँ पे भी देखो group 16 oxygen has less negative electron gain enthalpy than sulphur due to small atomic size. Same logic यहाँ पे भी होता है कि जो group 17 के केस में fluorine has less negative electron gain enthalpy than that of chlorine due to small atomic size of fluorine atom. तो जो थोड़े से बच्चे ऐसे हैं जो डरते हैं एग्जाम फियर से, तो इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आप बस ये लिखाना this is due to small size of fluorine atom, due to small size of chlorine atom, तो आपको टीचर मार्क्स दे देंगे, ठीक है। इसी तरह group 18 की बात करें तो इनकी तो इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी की वैल्यू पॉजिटिव है, ये है they have large positive value of electron gain enthalpy क्योंकि they have no tendency to accept electrons because of their stable electronic configuration that is N S two N P six, ठीक है। अब देखिए problem number seven point, element of group 16 generally show lower values of first ionization enthalpy compare to the element. Okay, तो देखो group 15 कौन सा है आपका, नापास सब बिकाऊ, ठीक है, नाइट्रोजन, फास्फोरस, आर्सेनिक। अब इनका ग्रुप कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, N S two N P three. अब आप जानते हैं हाफ फील्ड और फुल फील्ड जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होते हैं वो ज़्यादा स्टेबल होते हैं, क्योंकि नाइट्रोजन में हाफ फील्ड, नाइट्रोजन वाली फैमिली में क्योंकि हाफ फील्ड आपको पी ऑर्बिटल से इलेक्ट्रॉन निकालना है, that's why it require more energy. इसीलिए जो group 15 के एलिमेंट्स की जो जो होती है ना, ये क्या पूछा है इन्होंने क्वेश्चन में, आयोनाइजेशन एंथैल्पी, उसकी वैल्यू ज़्यादा होती है एज कंपेयर टू group 16, क्योंकि group 16 का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, N S two N P four, तो N P four half filled तो है नहीं, जबकि N P three half filled है, इसलिए पी फोर में से इलेक्ट्रॉन निकालना ज़्यादा आसान है।
अब क्वेश्चन द फर्स्ट, ओके, अब ना question is the value of first ionization enthalpy of sulphur and chlorine are high, respect explain the observe trend. तो ये तो हम बता ही सकते हैं। Sulphur and chlorine belongs to the second period of the periodic table. अब देखिए इनका आपको बस दो पॉइंट यहाँ पे लिख के आना है। As a across a period effective nuclear charges increases, क्योंकि सेम शेल में ही इलेक्ट्रॉन ऐड होता है, है ना, तो जो न्यूक्लियस का जो उस पर कंट्रोल है आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन्स पे वो बढ़ता जाता है। और एटॉमिक साइज डिक्रीजेज, ठीक है, due to the increase of atomic size. बस ये आपको जो पॉइंट्स है ना ये लिख के आना इस तरह के क्वेश्चंस में, और बाकायदा ये क्वेश्चंस एज इट इज़ पूछे जाते हैं बोर्ड एग्जाम्स में, ठीक है। इसलिए हम ये कह सकते हैं the energy required for the removal of electron from the valence shell increases in the order. अब हम जानते हैं कि जो क्लोरीन का जो एटॉमिक साइज है ये छोटा है सल्फर से, तो छोटे साइज से इलेक्ट्रॉन निकालना ज़्यादा मुश्किल होता है, ठीक है। आगे बात करते हैं physical properties of group 16, 17 and 18। तो ये तो आप सभी जानते हैं कि जो ऑक्सीजन है वो किस फॉर्म में मिलती है, गैस के फॉर्म में मिलती है, और सल्फर आप जानते हैं पाउडर, तो मतलब ऑक्सीजन इकलौता मेंबर ऐसा है अपने ग्रुप का जो गैस फॉर्म में मिलेगा, और बाकी के क्या किस फॉर्म में मिलेंगे, सॉलिड स्टेट में। तो सल्फर नॉन सल्फर और ऑक्सीजन नॉन मेटल है, सेलेनियम टेलुरियम मेटलॉइड्स हैं, while polonium is a metal. ये मैंने आपको पहले भी बताया था। पोलोनियम एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट है जिसकी हाफ लाइफ 13.8 डेज होती है। Melting and boiling point increases with increasing atomic number, ये भी आप जानते हो। ऑक्सीजन तो गैस है, बाकी सारे क्या है सॉलिड है, तो उनके मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट तो हाई होंगे होंगे। अब यहाँ पे आपको एक चीज़ बहुत अच्छे से ध्यान रखनी है, all the elements of group 16 exist exhibit allotropy. Allotropy आप जानते ही है ना, जब एक ही एलिमेंट एक से ज़्यादा फिजिकल फॉर्म में पाया जाता है तो उन्हें उसके एलोट्रॉप्स कहते हैं। जैसे कार्बन के क्या होते हैं, diamond, graphites, like that. Now next question is why is there a large difference between the melting and boiling point of oxygen and sulphur. Again आप जानते हैं ऑक्सीजन गैस फॉर्म में एग्जिस्ट करता है O2 मॉलिक्यूल, और sulphur exist as polyatomic acid molecule, जो मैंने आपको ये स्ट्रक्चर बना के दिखाया था ना, तो ये वाली जो पॉइंट्स होते हैं यहाँ पे सल्फर होते हैं, ऐसे एट सल्फर एटम होते हैं, ठीक है। अब देखो इसका सरफेस एरिया बड़ा है, ठीक है, तो इसके बीच में क्या होंगे, van der Waals forces of attraction ज़्यादा होंगे, है ना, as compare to O two molecules. तो there the van der Waals forces of attraction between O two molecules are relatively less weak owing to its much smaller size, और जो सल्फर है उसमें ये ज़्यादा होते हैं। ये बहुत सिंपल सा लॉजिक है जो आप बड़ी आसानी से एग्जाम में लिख सकते हैं। आगे बात करते हैं हम halogen family में। आप जानते हैं बच्चों फ्लोरीन एंड जो क्लोरीन है ये गैसेज होती हैं, ब्रोमीन लिक्विड होता है, आप सब जानते हैं ब्राउन कलर का लिक्विड होता है, आयोडीन होता है सॉलिड, इसके वॉयलेट कलर के क्रिस्टल होते हैं। तो ये इनकी फिजिकल स्टेट हो गई। और आप जानते हैं लिक्विड गैस से जब सॉलिड की ओर मूव करते तो मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट बढ़ते जाते हैं। अब यहाँ पे आपको एक चीज़ बहुत अच्छे से याद रखनी है, fluorine and chlorine react with water, ठीक है, जबकि bromine iodine are only sparingly, मतलब होता है बहुत कम जो सॉल्युबल, उसे हम कहते हैं स्पेरिंगली सॉल्युबल इन वाटर, ठीक है। अब आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि bond dissociation enthalpies of halogen molecule are as follow, ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ये आपको ध्यान रखना है। मतलब जो फ्लोरीन की जो बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी है वो बहुत कम होती है, फ्लोरीन फ्लोरीन का बॉन्ड आसानी से तोड़ा जा सकता है, ठीक है, इसलिए फ्लोरीन बहुत रिएक्टिव होता है। तो ध्यान रखिएगा बच्चों, यहाँ पे पहले क्लोरीन आएगा, फिर ब्रोमीन आएगा, फिर फ्लोरीन आएगा और लास्ट में आयोडीन आएगा। Now the question is fluorine has less negative electron gain affinity और एंथैल्पी भी इसको आप बोल सकते हैं then chlorine why. Same question इसके लिए पूछा जा सकता है, why oxygen has less negative electron gain enthalpy और अफिनिटी देन सल्फर वाई। तो इसका आंसर क्या है, उनके साइज, क्योंकि size of fluorine atom is smaller than chlorine atom. Oxygen case में हम लिख सकते हैं size of oxygen atom is smaller than sulphur atom. As a result there are strong interelectronic repulsion in the relatively small two p orbitals of fluorine. तो ये वैसे ही अगर घर छोटा हो और उसमें ज़्यादा लोग आ जाएं तो झगड़ा होता है, घर बड़ा हो और ज़्यादा लोग आ जाएं तो झगड़ा नहीं, थोड़ा हो, होने की चांसेस कम होते हैं, है ना। तो छोटे साइज़ की वजह से, क्योंकि टू पी ऑर्बिटल्स में इलेक्ट्रॉन अगर को अगर एंटर करना है तो उसका साइज छोटा है, तो बाकी के जो इलेक्ट्रॉन है वो आपस में रिपेल करेंगे ज़्यादा। जबकि थ्री पी ऑर्बिटल होता है क्लोरीन का, उसका साइज़ बड़ा होता है, तो वहाँ पे क्लोरीन की एंट्री होने से रिपल्शन बहुत ज़्यादा नहीं होगा, इसलिए जो फ्लोरीन की जो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी होती है वो लेस होती है देन क्लोरीन। सेम लॉजिक आपको ऑक्सीजन और सल्फर पे अप्लाई करना है। अब हम बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी की जैसे हमने अभी बात की थी कि फ्लोरीन की क्लोरीन से कम क्यों है, तो यहाँ पे भी वही बात करते हैं। जैसे ये फ्लोरीन का मॉलिक्यूल है तो ये देखिए इस तरह से ये लोन पेयर इसमें प्रेजेंट होंगे, ठीक है, क्लोरीन में भी ये प्रेजेंट होंगे, ठीक है। लेकिन क्या होगा, क्लोरीन का साइज़ बड़ा होने की वजह से इन लोन पेयर्स के बीच का डिस्टेंस ज़्यादा होगा, जबकि फ्लोरीन में इन लोन पेयर्स के बीच का डिस्टेंस कम होने की वजह से इस तरह से इन पे क्या होगा, रिपल्शन होगा। तो due to smaller size there is lone pair lone pair repulsion in fluorine atom. जो मैं शब्द बोल रही हूँ, वर्ड्स बोल रही हूँ, वही आप लिख के आ जाना, आपको मार्क्स मिल जाएंगे। In fluorine due to due to its smaller size there is lone pair lone pair repulsion, so the bond dissociation enthalpy of fluorine is less than chlorine molecule. ये आप लिख के बिल्कुल ऐसे आ सकते हैं। अब हम ग्रुप एक group 18 नोबल गैस की बात करते हैं। तो आप जानते हैं मोनोएटॉमिक होती है, they are sparingly soluble in water, ज़्यादातर कहाँ मिलती है, एयर मिलती है। अब जो गैस है भाई उसके मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट तो वैसे ही कम होंगे, इनकी इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी की वैल्यू पॉजिटिव होती है, है ना। मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट क्योंकि भाई सारे के सारे गैस है, मोनोएटॉमिक फॉर्म है, तो इनके इंटर एटॉमिक इंटरेक्शन भी क्या होंगे, बहुत कम होंगे, इसलिए ये इनके मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा कम होते हैं।
अब ऑक्सीजन के एनामलस मतलब ये बाकी के अपने मेंबर से अलग बिहेव क्यों करता है, इसका कारण पूछा जाता है। तो बच्चों ये तीन पॉइंट्स आपको लिख के आने हैं कि इसकी साइज स्मॉल होती है, इसकी हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है, और क्योंकि ये सेकंड पीरियड के मेंबर हैं तो इनमें डी ऑर्बिटल्स नहीं होता है। डी ऑर्बिटल की एंट्री ही आपके थर्ड पीरियड से होती है, थर्ड शेल से होती है, ठीक है। तो ऑक्सीजन की क्या होती है एटॉमिसिटी, ओ टू होती है, जबकि ये फॉस्फोरस नहीं होता है group 16 का मेंबर, ये यहाँ पे गलत लिखा हुआ है। तो oxygen is a diatomic molecule, जबकि जो सल्फर है वो पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल है, है ना। तो एटॉमिसिटी में इसके अंतर है। मैग्नेटिक प्रॉपर्टी आप जानते हैं, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी में Class 11 में आप पढ़ चुके हैं कि ऑक्सीजन में दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसलिए इसका नेचर कैसा होता है, पैरामैग्नेटिक, यानी कि ये मैग्नेटिक फील्ड में अपने आप को रिपेल करता है और साथ में क्या आ, नहीं अट्रैक्ट करता है। पैरामैग्नेटिक मतलब अट्रैक्ट करता है और डायमैग्नेटिक मतलब क्या होता है, रिपेल करता है, ठीक है। डायमेटिक का मतलब होता है कि सारे इलेक्ट्रॉन पेयर, जितने भी इलेक्ट्रॉन वो सारे पेयर्ड हैं, और पैरामेटिक पैरामैग्नेटिक का मतलब होता है इलेक्ट्रॉन है जो अनपेयर्ड है, अनपेयर्ड है तो मैग्नेटिक फील्ड में वो अट्रैक्ट होंगे, तो it's paramagnetic while other are diamagnetic. Oxygen state आप जानते हैं, ऑक्सीजन की माइनस टू और माइनस वन होती है, एच टू ओ टू में माइनस वन होती है। रेडॉक्स रिएक्शन, रेडॉक्स चैप्टर का पूरा वीडियो मैं अच्छे से अपलोड कर चुकी हूँ, आपने वो वीडियो काफ़ी पसंद भी किए हैं, तो ऑक्सीडेशन स्टेट के बारे में आप उस वीडियो में डिटेल में जानकारी गेन कर सकते हैं। एच टू ओ टू में ऑक्सीजन की ऑक्सीडेशन स्टेट माइनस वन होती है, एच टू ओ में माइनस टू होती है, ऑक्साइड्स में भी माइनस टू होती है। लेकिन जब ये फ्लोरीन के साथ जुड़ा होता है ना, तो क्योंकि फ्लोरीन इससे ज़्यादा तगड़ा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो प्लस टू है। सिर्फ फ्लोरीन के साथ जब होती है तो प्लस टू होती है, ओ टू एफ टू में इसकी होती है प्लस वन, ठीक है। तो और बाकी की सल्फर की बाकी के जो अदर एलिमेंट्स है, क्योंकि उनमें डी ऑर्बिटल्स प्रेजेंट होते हैं, इसलिए उनकी वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट होती है minus two plus two plus four plus six. जैसे एस एफ सिक्स में सल्फर का ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, प्लस सिक्स, ठीक है। नेचर ऑफ हाइड्राइड्स, तो आप जानते हैं वाटर इज क्या है, water is hydrides of oxygen, liquid होता है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग होते हैं, जबकि एच टू एस गैस होती है, ये आप सब जानते हैं। तो आप जानते हैं कि जो hydrides of oxygen is liquid at room temperature while hydrides of other members are gases, ठीक है। तो ये बात हो गई। आगे हम जानते हैं एच टू एच टू में हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है। Common covalency of oxygen is two, in rare causes it is four, but for the other members of groups the covalency exceeds four, ठीक है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं इसका small atomic size, high electronegativity and absence of inner d orbitals इसे क्या बनाता है, औरों से अलग बनाता है, ठीक है। एनामलस बिहेवियर ऑफ फ्लोरीन, मतलब ये भी औरों से अलग है, क्यों है, उसका भी रीज़न है, ठीक है। तो उसका रीज़न क्या है, small atomic size, high electronegativity, absence of d orbital and low F F bond dissociation enthalpy. तो ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं बच्चों और बहुत आसान इनके आंसर्स होते हैं। तो ये चारों पॉइंट आपको लिखने लिखने हैं।
अब बात करते हैं कि फ्लोरीन की वो क्या प्रॉपर्टीज़ हैं जो औरों से अलग है। तो पहली चीज़ तो इसकी ionization enthalpy, electronegativity, electron potential are higher for fluorine than expected trend shown by the other halogens. दूसरा, इसकी जो आयनिक कोवेलेंट रेडिया है, melting point, boiling point and electron are quite lower than expected. ठीक है, most of the reaction of fluorine are exothermic due to short and strong bond form by its with other element. Okay, चलिए आगे बात करते हैं। It forms only one oxo acids while other halogen forms a number of oxo acid. जैसे हो गया एच ओ सी एल, हाँ, एच ओ सी एल फोर, ठीक है, ये सब होते हैं। Hydrogen fluoride is a liquid, आप जानते हैं इसमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, while other hydrogen halides are gases. जैसे आप जानते हैं एच सी एल क्या है, गैस है, ठीक है। ओके, तो thank you for watching MSKchemistry. Channel पर नए हैं तो please subscribe our channel, hit the bell icon. Thank you for watching MSKchemistry.